अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? इंशाअल्लाह सब ठीक होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। तो आज हम आपके लिए लेकर आए एकदम क्रिस्पी कुरकुरी सुरमई फ़िश। इतनी मज़ेदार ये बनकर तैयार हो जाती है ना फ्रेंड्स, यकीन जाने एक बार ट्राई करके देख लीजिए, बस आप खाते रह जाओगे, आपका पेट भरेगा लेकिन मन नहीं भरेगा। इतनी लाजवाब ये फ़िश कुरकुरी फ्राई होती है और बहुत ही कम ऑयल के साथ। तो पूरी वीडियो के साथ बने रहिए, वीडियो थोड़ा भी पसंद आता है तो प्लीज़ प्यार से लाइक ज़रूर कर देना फ्रेंड। तो चलिए बिना स्किप किए आप वीडियो देखिए, हम बिना देर की रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, तो ये सुरमई फ़िश है, इसको हमने क्लीन करके यहाँ पर रखा हुआ है। ये देख लीजिए, इस तरह के मीडियम पीसेस इसके रखे हुए देख सकते हो आप। और क्लीन करके यहाँ पर हमने इसको रखा हुआ है। और ये फ़िश हमारी दो है, मतलब बड़ी बड़ी साइज़ की जो आती है ना वो दो ली है हमने, और इस तरह से मीडियम इसके पीसेस कर लिए है। तो बहुत ही टेस्टी लगती है ये सुरमई फ़िश खाने में। तो चलिए फटाफट कुछ मसाले के साथ में इतनी मज़ेदार ये बनकर तैयार हो जाती है सिंपल से मसालों के साथ। तो देख लीजिए यहाँ पर हमने नमक डाल दिया है, सबसे पहले टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दीजिए। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, दो चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और दो चम्मच ज़ीरा पाउडर डालेंगे। ये छोटे वाले चम्मच है ना, इसी से हम ऐड कर रहे हैं दो दो चम्मच। इस तरह से सिंपल से मसालों के साथ ये फ़िश हमारी इतनी मज़ेदार बनकर तैयार हो जाती है फ्रेंड्स। तो मसाले हमने डाल दिए हैं, देख लीजिए आप। अभी यहाँ पर हम आधा नींबू का रस ऐड करेंगे, बड़ा वाला नींबू है तो हम आधा ही ऐड करें, अगर आपका छोटा होगा तो एक ऐड कर लीजिएगा आप। तो इस तरह से नींबू का रस डाल देंगे और अच्छी तरीके से मसालों को फ़िश के ऊपर कोट करना है, बहुत अच्छी तरीके से मसाज करना है। तो हाथ से कर लेंगे बहुत अच्छी तरीके से, सभी पीसेस में मसाला बहुत अच्छी तरीके से लगना चाहिए। तो एक एक पीस उठाएंगे हाथ में और फिर दोनों साइड से इसको अच्छे से कोट करना है हमें। तो ये देख लीजिए, इस तरह से उठाते हुए सभी पीसेस पे मसाला बहुत अच्छे से कोट होना चाहिए। तो हल्के हल्के हाथ से इस पर रफ़ करते जाएंगे। तो ये देख लीजिए, हल्के हाथ से हमने सभी पीसेस पे मसाला रफ़ कर दिया। देख लीजिए कितने अच्छे तरीके से मसाला लग चुका है। तो आधे घंटे के लिए इसको मैरिनेट कर लेंगे। तो आधे घंटे में बहुत अच्छे से मैरिनेट हो जाएगी। तो ये देख लीजिए, आधा घंटा कंप्लीट हो चुका। हमने इसको फ्रिज में रखा था ढक कर और अभी पाँच मिनट पहले हमने इसको फ्रिज से बाहर निकाला। तो ये देख लीजिए कितने अच्छी तरीके से फ़िश हमारी मैरिनेट हो चुकी है। आप देख लीजिए, उलटते पलटते हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं कितने अच्छे से मसाला इसके ऊपर कोट हो चुका है। तो इस तरह से मैरिनेट होना चाहिए और इस तरह से मसाला लगना चाहिए। अब यहाँ पर लिए हमने बारीक वाली जो रवा होता है ना, सूजी जिसे बोलते हैं, वो लिया है हमने एक कटोरी और आधी कटोरी उसके अंदर चावल का आटा डाला है, राइस का आटा। इस तरह से दोनों मिक्स लेंगे ना तो बहुत ही कुरकुरी फ़िश हमारी तैयार हो जाती है। और आपका रवा सूजी अगर मोटी होगी तो आप मिक्सी में चलाकर थोड़ा सा उसको बारीक कर लीजिएगा। तो इतनी क्रिस्पी, इतनी कुरकुरी फ़िश हमारी फ्राई होती है। तो देख लीजिए, अच्छे से कोट कर लीजिएगा इसको बहुत अच्छी तरीके से। अगर आपके यहाँ पर कुरकुरी फ़िश पसंद हो ना तो इस तरह से आप ज़रूर से करना फ्रेंड्स, बस आप खाते रह जाओगे। अच्छी तरीके से इसको कोट कर लिया हमने चावल के आटे में और रवे के अंदर, सूजी के अंदर बहुत अच्छी तरीके से इसको कोट कर लेना है।
तो देख लीजिए। और पीसेस भी मीडियम ही रखे हमने। इस तरह के पीसेस रहेंगे ना तो बहुत ही ज़बरदस्त ये कुरकुरी फ़िश फ्राई होती है। ज़्यादा पतले पतले फ़िश के मतलब पीसेस नहीं करना है आपको। इस तरह से करोगे ना तो बहुत ज़बरदस्त ये कुरकुरी फ्राई होती है, क्योंकि हमें बड़े आराम से इसको फ्राई करना होता है। तो देख लीजिए, इस तरह से आपको कोट कर लेना है। ऑयल रख दिया हमने तवे के ऊपर, बहुत ही कम ऑयल में ये फ़िश फ्राई होती है और इतनी क्रिस्पी कुरकुरी फ्राई होती है ना फ्रेंड्स, आपको खुद यकीन नहीं होगा कि आपने इतने कम ऑयल में इतनी अच्छी फ़िश फ्राई की है। तो यहाँ पर ऑयल गर्म हो चुका है, इतना ऑयल हमने डाला है। इतने ऑयल में जितनी फ्राई होगी उतनी हम यहाँ पर फ्राई करेंगे, फिर बाद में फिर से ऑयल डालेंगे और फिर से फ़िश रखते जाएँगे। तो हम इसी तरह से करते हैं फ्रेंड्स, हमारा मतलब हमेशा का यही मतलब इसी तरह से हम फॉलो करते हैं, तो आपको इसी तरह से फॉलो करना है। इतने ऑयल में जितनी फ्राई होगी उतनी फ्राई किए करेंगे और बाद में फिर से ऑयल डालेंगे और फिर फ़िश डालेंगे। तो ऑयल भी वेस्ट नहीं होता है और फ़िश भी बहुत अच्छे से फ्राई होती है। तो देख लीजिए, तवे पे जितनी ईजिली आती है इतने ऑयल में उतने डालना है। तो देख लीजिए, चार पीसेस आए हमारे तो चार ही हमने डाले हैं और बड़े आराम से हम इसको फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पर आप इसे फ्राई कीजिए ताकि जो रवा सूजी हमने इसके ऊपर कोट की है ना वो जलना नहीं चाहिए, ब्राउन होना चाहिए लेकिन जलना नहीं चाहिए। इसके लिए आराम से आपको फ्राई करना है। फुल फ्लेम पर मत फ्राई करना है, मीडियम फ्लेम ही रहने दीजिए। फुल फ्लेम कर दोगे तो ये रवा सूजी जल जाएगी, तो इसे जलाना नहीं है, इस चीज़ का यहाँ पर ख्याल रखिए। आराम से इसको फ्राई करना है आपको। तो दो से तीन मिनट में हमने इसकी साइड को चेंज कर लिया, फिर दो से तीन मिनट में इसकी साइड को चेंज करेंगे तो इसी तरह से उलटते पलटते हमको इसको फ्राई करना है। तो देख रहे हो कितना प्यारा कलर आया माशाल्लाह, और बिल्कुल भी ये सूजी जली नहीं है इसके ऊपर जो हमने कोट किया था। तो इस तरह से फ़िश को आपको फ्राई करना है। इतनी टेस्टी, इतनी मज़े की, इतनी कुरकुरी फ्राई होती है फ्रेंड्स, एक बार ट्राई करके देख लीजिए। तो इतने ऑयल में इतनी फ्राई हो जाएगी, और भी फ्राई होगी लेकिन थोड़ा सा ऑयल हम और ऐड करेंगे और फिर से फ़िश ऐड करते जाएंगे और उसको फ्राई करते जाएंगे। तो जितना ऑयल चाहिए उतना डालते जाना है और फ्राई करते जाना है। तो ये ऑयल वेस्ट भी नहीं होगा हमारा और फ़िश वाला ऑयल हम यूज़ भी नहीं करते हैं। तो ये देख लीजिए कितनी कुरकुरी फ़िश हमारी फ्राई हो चुकी है। बिल्कुल भी इसके ऊपर की सूजी जो हमने इसके ऊपर कोट किया था चावल का आटा, वो बिल्कुल भी जला नहीं है। देख रहे हो फ्रेंड्स आप। तो इस तरह से आपको फ्राई करना है। चार पाँच मिनट इस साइड से, चार पाँच मिनट उस साइड से फ्राई करते जाइए, उलटते पलटते जाइए और इस तरह का जब हो जाएगा तो इसको निकाल दीजिए। और थोड़ा सा ऑयल और डाल दिया है हमने, फिर से फ़िश डाल दी है। इस तरह से उलटते पलटते इसको भी फ्राई करेंगे। तो देख रहे हो बिल्कुल भी सूजी जली नहीं है। तो इस तरह से आपको फ्राई करना है। तो देख लीजिए माशाल्लाह सभी फ़िश हमने फ्राई कर ली है और कितनी ज़बरदस्त कुरकुरी फ़िश हमारी फ्राई हो चुकी है माशाल्लाह। आप देख सकते हो यहाँ पर हम आपको तोड़ कर दिखाना चाहेंगे। और ये सुरमई फ़िश का टेस्ट अलग ही होता है अपने आप में, ये अलग ही एक टेस्ट होता है, बहुत ही टेस्टी होती है और इसके अंदर एक ही कांटा होता है। देख लीजिए। और बच्चे बड़े सभी की फेवरेट होती है फ़िश। तो इस तरह से कुरकुरी फ़िश अगर आपके यहाँ पर पसंद हो ना तो हमारे तरीके से एक बार फॉलो कीजिए, इंशाल्लाह आपकी पूरी फैमिली को पसंद आने वाली रेसिपी है। ये देख लीजिए। और एक हम यहाँ पर आपको तोड़ कर दिखाना चाह रहे, तो ये भी आप देख सकते हो कितनी ज़बरदस्त ये कुरकुरी फ्राई हो चुकी है ना फ्रेंड्स, कितनी मज़ेदार लग रही है ना। देखकर मुँह में तो पानी आ रहा, हमारे तो आ रहा है फ्रेंड्स वॉइस ओवर करते करते, क्योंकि इतनी ज़बरदस्त ये कुरकुरी फ्राई होती है ना और सूजी बिल्कुल भी नहीं जली है। आप देख लीजिए कितना हम क्लोज़ करके आपको दिखा रहे हैं, कितना सब अच्छे से दिखा रहे हैं आपको, तो आप ध्यान से देखिएगा तो देख सकते हो माशाल्लाह इतनी टेस्टी लगती है, बस आप खाते रह जाओगे फ्रेंड्स। पेट भरेगा लेकिन मन नहीं भरेगा, ये हमारी गारंटी है। तो हमारे तरीके से एक बार ये रेसिपी फॉलो कीजिए, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपकी पूरी फैमिली को पसंद आने वाली रेसिपी है। जब भी आप ट्राई करोगे हमें कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। और रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ प्यार से लाइक कर दीजिए, आपके फैमिली में शेयर कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं बहुत जल्द इंशाल्लाह, तब तक अपना और अपने फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिए, हमें अपनी दुआओं में याद रखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रिया। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़।